ये आप आगे की ओर इस तरह से धकाते जाओगे तो आपकी coil बहुत ही बढ़िया तरीके से देखिए बैठ जाएगी। ये देखिए आपके एक एक तार बैठ गए दोस्तों। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आशा है कि बहुत बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज का हमारा video का जो टॉपिक रहेगा वो है हमारी क्वाइलें किस तरह से बिठाई जाती है। दोस्तों बहुत से भाइयों के हमारे कमेंट आते हैं कि coil हम आसानी से स्लाटों में डाल नहीं पाते, तो उसी के लिए हम ये video बना रहे हैं किस तरह से हमको coil डालना होगी आसानी से और क्या करना होता है coil डालने में हमको। तो इस video में हम बताएंगे, ज़्यादा तो नहीं, हम आपको इसमें एक दो coil बिठा के दिखाएंगे कि किस प्रकार से हमको ये क्वाइलें बिठाना होगी दोस्तों। तो उसमें हम पूरा बताएंगे और आप video को पूरा देखें और बिल्कुल भी स्किप ना करें, तो आप coil आसानी से डाल सकोगे किसी भी मोटर में दोस्तों। ये हम आपको बता दें हंड्रेड परसेंट अगर आप हमारे video ये सही तरीके से देखोगे तो आप क्वाइलें बहुत ही आसान तरीके से किसी भी मोटर में डाल दोगे दोस्तों। तो हम आपको बता दें हमको सबसे पहले क्या करना होगा। और एक बात और बता दें दोस्तों आपको, हम हमारे हाथों के मूवमेंट को देखिएगा, हम किस प्रकार से coil बिठा रहे हैं। हम हालांकि आपको हर चीज़ इसमें बताएंगे बारीकी से, केवल ये हम आपको ये video इसीलिए स्पेशल बना रहे हैं कि हमारी क्वाइलें किस तरह से डाली जाती है दोस्तों, और डालने में कैसे आसानी से हमारी क्वाइलें डल जाएगी, हमारी स्लाटों में कोई दिक्कत नहीं आए आपको, इसलिए ये video हम आपको बना के दिखा रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमारा एक रिक्वेस्ट है आपसे कि हमारा video पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, और हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए video के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं। तो हम आपको जो बता रहे हैं वो स्टार्टिंग से अच्छे से समझिएगा दोस्तों, और video बिल्कुल भी स्किप ना करें, नहीं तो आपको सही से समझ में नहीं आएगा और फिर बोलोगे आपके हमसे coil नहीं बिठा पा रहे सही से। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों देखिए, सबसे पहले हमको क्या करना है, हमारी कोई सी मोटर हो, वी फोर हो, वी सिक्स हो या फिर ओपन वेल हो, पनडुब्बी हो, जो भी हो दोस्तों, हमको ये जो पेपर डले हुए हैं स्लाट में, ये पेपर हमको सारी मोटरों में डालना है दोस्तों। बहुत से वाइंडर क्या करते हैं, ये पेपर नहीं डालते और coil डाल देते हैं, तो ये हमारे सेफ्टी के लिए रहते हैं दोस्तों, ठीक है। ये हमको पेपर डाल लेना है। अब रही बात पिच की, तो पिच सभी को पता रहता है दोस्तों क्या पिच लेना है, तो हम पिच की भी इसमें बात नहीं करेंगे, हम coil किस तरह बिठाई जाएगी उसका ही इसमें बताएंगे दोस्तों। तो चलिए सबसे पहले हमको क्या करना है, देखिए कुछ इस तरह से हमने ये देखिए दो सपोर्टर पेपर बना रखे हैं दोस्तों। ये हमारे पाँच का जो सफ़ेद पेपर आता है, इसको फिल्म पेपर भी बोलते हैं, पीवीसी पेपर भी बोलते हैं दोस्तों।
तो ये वाला पेपर लेना है और इस प्रकार से आपको बना लेना है। देखिए किस तरह से बना हुआ है हमारा ये, ये देखिए इस तरह से हमने इसको बना रखा है कुछ। तो इस तरह से हमको ये बना लेना है। तो ये दो पेपर हमारे सपोर्टर के रहेंगे। तो चलिए ये पेपर सबसे पहले हमको क्या करना होगा, ये पेपर हमको जहाँ पे हमारी पीछे हमारा जहाँ पे हमको coil बिठाना है वहाँ पे इनको पेपर को डाल देना है दोस्तों, ठीक है। पेपर आपके लंबाई में बड़े हो कुछ भी हो दोस्तों, तो आपको क्या करना है, जिस साइड से coil डाल रहे हो उस साइड से देखिए दोस्तों इतना ही स्लाट से बाहर रखना है, ज़्यादा से ज़्यादा हमको एक इंच दोस्तों, ठीक है दोस्तों। हर चीज़ हर बात की विशेष ध्यान रखना दोस्तों, तो आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। ये पेपर हमको एक इंच करीब बाहर रखना स्लाट से यहाँ से, बाकी का आप पीछे की साइड में निकाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए हम ये दूसरा पेपर भी डाल देते हैं, ठीक है दोस्तों। इस तरह से हमने ये दोनों पेपर डाल दिए। सबसे पहला स्टेप हमारा ये रहेगा, हमने ये पेपर बना के इस तरह से पेपर डाल देना है, ठीक है। और ये हमको पाँच का पेपर लेना है दोस्तों, ये भी ध्यान रखना आप। ये डालने के बाद में दोस्तों हमको क्या करना है, देखिए कुछ इस तरह से हमारी कॉइलें बनी हुई रहती है, ठीक है। ये जैसे कि हमारी 3 फेस की वाइंडिंग कर रहे हैं हम, तो हमारी चार coil का सेट है ये। तो सबसे पहली वाली coil हमको जैसे कि लेना होती है, coil लेने के बाद में दोस्तों हमको अच्छे से इस coil को सेट करना है। सेट करना मतलब समझ रहे हो, हमको देखिए इस तरह से कुछ इसको देखिए ये कितनी चौड़ी है हमारी coil, ये देख लीजिए इसकी चौड़ाई। अब इसको हमको जब बिठाना है तो तब ये चौड़ाई करना है हमको दोस्तों, ठीक है। इसको इस प्रकार से लेके ऐसे देखिए कुछ इस तरह से हमको ये करना है। और दूसरा दोस्तों आपको बता दें, इस तरह का पाउडर आता है, ये पाउडर इस प्रकार से हाथ में ले लीजिए आप, और ये देखिए इस तरह से coil पे भी डाल दीजिए। ये पाउडर दोस्तों आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो, ये नॉर्मल पाउडर है हमारा, जो हमारे चेहरे वगैरह पर लगाने का रहता है दोस्तों, ये पाउडर है दोस्तों। तो इससे आपको बिठाने में मतलब दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। तो इस प्रकार हाथ पे ले लेना है तो आप, आपके हाथ पे खुरदरापन नहीं रहेगा और कॉइलें अच्छे से सेट होगी दो, दोस्तों। लेके इस तरह से हमको coil को सेट करना है, ये देखिए। तो देखिए कुछ इस तरह से हमको ये कॉइलें सेट कर लेना है इस तरह से। ये देखिए कितनी चौड़ाई रखी है हमने आपस में, ये देखिए हमारी करीब ये समझ लो दो इंच से डेढ़ इंच की बीच की डिस्टेंस रखी है दोस्तों इसकी हमने, ठीक है। इतना आपको रखना है डेढ़ से दो इंच, और अच्छे से सीधी करना है coil को एकदम सीधी। देखिए हमने किस प्रकार से पूरी coil को सीधी की है दोस्तों, ठीक है। अब ये करने के बाद में देखिए कुछ इस तरह से हमको coil को यहाँ पे रखना है। ये देखिए यहाँ पे रख लिया हमने coil को।
यहाँ पर रखने के बाद में दोस्तों यहाँ का जो सिरे हैं ये दोनों, इसको हमको इस प्रकार से उंगली दोनों रखना है। ये देखिए हमारी दो उंगली का मूवमेंट देखिए, ये यहाँ पे रखना है और ये दो उंगली यहाँ पे रखना है और अंगूठा हमारा देखिए इसके नीचे की साइड में ये वाला दोनों अंगूठे। अब ये हमको यहाँ से आगे किससे थोड़े हमको तार ये देखिए चौड़े करने हैं, समझ रहे हो, मतलब आगे से हमको इस तरह से चौड़ाई में करने हैं दोस्तों। ये देखिए हमने कैसे चौड़े कर लिए ये आगे से। चौड़ाई में करने के बाद में दोस्तों ऐसे ही हमको coil को उठाना है। देखिए coil को उठाने के बाद में हमको यहाँ पे रखना है। यहाँ पे रखने के बाद में क्या करना है दोस्तों, हमको ये जो हमारे दोनों हाथ पे जो पकड़ रखी है हमने, इसको coil को हमको बाहर की साइड इस तरह से करना है, ऐसे ही नहीं डालना दोस्तों। हमको हमको क्या करना है, ये coil को इस तरह से दबाना है डालते डालते समय। देखिए हमने वहाँ पे बिठा दिया। बिठाने के बाद में देखिएगा आप, हमार हमने इस प्रकार से इसको ये कर लिया है, ठीक है, चौड़ा। अब चौड़ा करने के बाद में देखिए इस प्रकार से मोटर के दोनों बाहर साइड में, इस साइड में भी हमको coil को धकेलना है, इस साइड में भी धकेलना है, इस साइड में हमको दोनों साइड इसको फैला के और इस तरह से आगे की ओर हमको धकाते जाना है दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए, ये आप आगे की ओर इस तरह से धकाते जाओगे तो आपकी coil बहुत ही बढ़िया तरीके से देखिए बैठ जाएगी। ये देखिए आपके एक एक तार बैठ गए दोस्तों। और इस प्रकार से फिर आपको दोनों अंगूठों की मदद से इसको coil को यहाँ से थोड़ा सा चौड़ी कर देना है दोस्तों, इस तरह से इसको चौड़ी कर देना है। देखिए ये यहाँ से हमारे कितने बढ़िया तरीके से तार बैठ गए हैं। अब दूसरी साइड में हमको दोस्तों क्या करना है, ये देखिए अब हमारी दूसरी साइड में अगर हमारे कुछ तार नहीं बैठे हो तो हमको जैसे ही हमारा पेपर नहीं निकालना पहले, और सबसे पहले यहाँ से coil को पकड़ना है। पकड़ने के बाद में इसको अंदर की ओर चौड़ी कर देना है, समझ रहे हो दोस्तों। इस प्रकार आगे की अंगूठों से यहाँ से आगे की ओर दबाना है दोस्तों। इसको दबाने के बाद में फिर हमको क्या करना है, अब देखिए दोस्तों आपको हम बता दें हमारे कुछ तार यहाँ पे रह गए हैं यहाँ आगे आगे की जगह पे, क्योंकि उस साइड से तो हमारे बैठ चुके हैं। ये देखिए आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ थोड़ा पास से। ये देखिए ये कुछ तार हमारे रह गए हैं, तो हमको क्या करना है दोस्तों, इस प्रकार से देखिए, ये देखिए इस प्रकार से हमने ये बांस का एक, एक लकड़ी का ये बना रखा है और यहाँ से आगे से इसको हमने नुकीला तीखा कर रखा है। ये देखिए आप पतला करके नुकीला कर लीजिए यहाँ से, और ये बना के रखना चाहिए आपको। तो इससे क्या करना है, इससे आपको इस तरह से देखिए, आप चाहे तो ये सपोर्टर निकाल के निकाल लीजिए, तो ये आप चाहे तो ये सपोर्टर निकाल सकते हो और आप चाहे तो नहीं भी निकालो तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको इस तरह से नुकीला जो हमारा बांस है इसको लेना है और इस तरह से ये देखिए जो पहला तार है हमारा वो आपको बिठाना है। आप पहले स्टार्टिंग में ऐसे बिठा दीजिए, ठीक है। अगर आपको इसमें दिक्कत आ रही हो तो आप ये पेपर यहाँ से निकाल भी सकते हो। पेपर निकालने में क्या करना है दोस्तों आपको, देखिए हम आपको बताते हैं।
पेपर निकालने के समय पे हमको यहाँ से coil को पकड़ना है इस तरह से, ठीक है। इस तरह से पकड़ने के बाद में हमको थोड़ी coil को ऐसे हिला के और ये पेपर आसानी से खींच लेना है। अब आप देखोगे, अगर आप चाहोगे तो इनको हमारे थोड़े तार रहे हाथ से भी इस तरह से ये देखिए बिठा सकोगे दोस्तों। ये देखिए किस तरह से बैठ गए हमारे तार। और अगर फिर भी ना बैठे तो आपको जो हमने ये बताया है नुकीला हिस्सा, इससे इस प्रकार से हमारे जो पहला तार रहता है उसको हमको बिठाना होता है दोस्तों। आप जितना नुकीला कर सकते हो इसको इतना नुकीला कर लीजिए, पतला आगे से, ठीक है। और इस तरह से बिठा दोगे और फिर हमको वेज डाल देना दोस्तों। एक साइड में हमको ऐसा कर लेना है, ठीक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये कितना बढ़िया तरीके से हमारी coil बैठ गई देखिए। और इसी प्रकार हमको दूसरी साइड में भी क्या करना है, देखिए ये पेपर भी हम जब यहाँ से पकड़ के निकालेंगे तो ये coil को हमको हाथों के मूवमेंट को देखिएगा दोनों के हमारे, हमको ये coil को इस तरह से हिला के थोड़ा सा आगे पीछे हिला के ये पेपर निकाल लेना है। तो देखिए आपकी coil पूरी बैठ चुकी है दोस्तों, कितनी बढ़िया तरीके से बैठ चुकी है। तो देखिए दोस्तों कुछ इस तरह से बिठाने के बाद में हमको फिर वेज डाल देना होती है इसमें। आप चाहे तो वेज इस साइड से भी डाल सकते हो दोस्तों, आप चाहे तो उस साइड से भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आपको जिस साइड में आसानी हो उस साइड से आप वेज डाल सकते हो, ठीक है। coil को सेट करना भी दिखा देते हैं किस तरह से हमको सेट करना है। देखिए हमको पहले तो coil को कुछ भी हमारा तार वगैरह जो भी इसमें बांधा हुआ रहता है वो हमको निकाल लेना है इसमें से। और फिर देखिए हम आपको बताते हैं, हमको कुछ तार लेना है इस तरह से और दोनों अंगूठों की मदद से इसे देखिए, ये दोनों अंगूठों की मदद से इस तरह से हमको आगे की ओर दबाना है दोस्तों, ठीक है। ये फिर लिए हमने थोड़े तार, इनको आगे की ओर दबाना है इस तरह से, फिर लिए हमने, फिर आगे की ओर दबाना है, देखिए फिर लिए हमने, फिर आगे की ओर दबाना है दोस्तों। और इस तरह से फिर आधे तार हमको लेके आगे की ओर दबा देना है ताकि हमारी coil अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए ये हमारी coil अच्छे से सेट हो गई दोस्तों। तो इस तरह से हमारी coil अच्छे से सेट हो जाती है दोस्तों। और इसी प्रकार दोस्तों इस साइड में भी हमको करना होता है दोस्तों। देखिए इस तरह से इस साइड से भी हम चलिए जल्दी से सेट कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों कुछ इस तरह से हमारी ये coil भी हमने सेट कर दी है। तो इस तरह से दोस्तों आपको कॉइलें बिठाना होगी। अगर इस तरह से आप कॉइलें बिठाएंगे तो आपकी स्लाटों में, चाहे वो वी फोर की हो, वी सिक्स की मोटर हो, कोई सी भी मोटर हो दोस्तों, बहुत ही आसान तरीके से आपकी कॉइलें बैठ जाएगी दोस्तों। और हमने आपको जो बताए हैं इसमें वो आपको करना है और आप बहुत ही बढ़िया तरीके से कॉइलें बिठा सकोगे दोस्तों। तो चलिए हम एक coil और आपको डाल के दिखा देते हैं इसमें किस तरह से डालना है हमको।
ये देखिए दोस्तों, ये हमारी कितनी डिस्टेंस है इस coil में। तो इसको हमको इस तरह से यहाँ से पकड़ना है, इस तरह से यहाँ से पकड़ना है और इस तरह से पहले तो ये कर लेना है। ठीक है दोस्तों, अब ये हमको इस तरह से सीधी करना है और आपको पाउडर का यूज़ कर लीजिए, आपको तो दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप पाउडर नहीं भी लगाओगे तो आप बिठा सकोगे आसानी से दोस्तों। तो देखिए कुछ इस तरह से हमको अच्छे से सीधा कर लेना है इसको, coil को। ये देखिए, और coil आप जितनी तार हमारे सीधे रहेंगे उतने आसानी से आप coil को स्लाटों में डाल सकोगे दोस्तों। देखिए ये हमने इसकी कितनी डिस्टेंस कर ली, डेढ़ से दो इंच की हमारी coil की डिस्टेंस रखी है दोस्तों ये। तो चलिए इसको भी बिठा के दिखाते हैं हम आपको। तो देखिए सेम वही प्रोसेस हम आपको इसमें बता रहे हैं। ये आगे से हमने देखिए इस तरह से थोड़ा वायर तार हमारे चौड़ाई में कर लिए दोस्तों, ये देखिए। और ऐसी की ऐसी हमको यहाँ पे स्लॉट में पेपरों में डालना है। पेपर में डालने के बाद में दोनों हाथों के मूवमेंट मैंने आपको बताया। अब इन दोनों को हमको किस तरह से इस तरह बाहर की तरफ मोटर में चौड़ाई में लेके धकेलते जाना आगे coil को। ये देखिए इस तरह से करना है हमको और coil को धकेल देना है दोस्तों। ये देखिए हमको बाहर की ओर चौड़ाई में करना है। ये देखिए कुछ इस तरह से हमको ये धका देना है coil को अंदर की ओर। तो ये देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया तरीके से हमारे सारे तार कॉइलें बैठ चुकी है दोस्तों। और इसी प्रकार इस साइड से हमको वापस से बाकी के बचे हुए जो तार रहते हैं वो आप पेपर निकालोगे तो भी बैठ जाएंगे और कुछ रहे तो आपको हमने वो तरीका बता ही दिया है। देखिए दोस्तों ये, ये देखिए हमारे ये भी बैठ चुके हैं और ये वाली स्लॉट के भी हमारे बहुत ही बढ़िया तरीके से बैठ चुके हैं दोस्तों। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आपको कॉइलें बिठाना होगी दोस्तों इसकी। ये हमने आपको जो तरीका बताया दोस्तों, ये आपने अगर video पूरा देखा होगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं करा होगा दोस्तों, तो आप हंड्रेड परसेंट किसी भी मोटर में की वाइंडिंग कर सकते हो और स्लाटों में coil आसानी से बिठा सकोगे दोस्तों। इस तरीके से जो हमने तरीका बताया है, आप हमारे हाथों के मूवमेंट को देखिए और सेम जैसे हमने बताया आपको वो प्रोसेस कीजिए, आपकी सारी कॉइलें बहुत ही आसान तरीके से बैठ जाएगी दोस्तों। तो I hope तो दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में नए video में दोस्तों। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you for watching my video.